Persecutions का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Persecutions जो है वो पर्सिक्यूशन का plural होता है, यानी कि एक से ज़्यादा पर्सिक्यूशन को हम Persecutions कहते हैं। और पर्सिक्यूशन का अर्थ होता है उत्पीड़न, अत्याचार, कष्ट, दुख, सताना, जुल्म या दमन। तो एक से ज़्यादा उत्पीड़नों को, अत्याचारों, कष्टों, दुखों या जुल्मों को हम Persecutions कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि कुछ अत्याचार रोम के बाहर हुए तो आप कहेंगे some persecutions took place outside Rome, some persecutions took place outside Rome. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह अपनी जाति द्वारा सहे गए अत्याचारों का इतिहास लिख रहा है तो आप कहेंगे he is writing a history of persecutions endured by his race. He is writing a history of persecutions endured by his race.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।